पंजाब के गांव तोलावाल में पंचायत चुनाव की मतगणना के दौरान एक चौंकाने वाली घटना सामने आई। यह गांव मुख्यमंत्री भगवंत मान के पैतृक गांव सतौज से केवल तीन किलोमीटर दूर है। यह घटना मंगलवार को तब घटी जब पंचायत चुनाव के नतीजे घोषित किए जा रहे थे। प्रत्याशी जोगिंदर कौर मात्र एक वोट से हार रही थी, जबकि उनकी प्रतिद्वंदी गुरमीत कौर जीत की ओर थी। इस स्थिति को देखते हुए जोगिंदर कौर के पोलिंग एजेंट महिंदर सिंह ने हैरान करने वाला कदम उठाया। उसने गुरमीत कौर के तीन बैलेट पेपर उठाकर अपने मुंह में डाल लिया और उन्हें चबाकर निगल गया। महिंदर सिंह की इस हरकत को देखकर प्रिसाइडिंग अधिकारी और अन्य चुनावी स्टाफ हक्के बक्के रह गए। तुरंत ही अधिकारियों ने पुलिस को सूचना दी और मामले की शिकायत दर्ज कराई। हालांकि इस अजीबो गरीब घटना के बावजूद चुनाव परिणाम गुरमीत कौर के पक्ष में घोषित कर दिया गया। चुनाव अधिकारियों ने स्पष्ट किया कि तीन बैलेट पेपर को नष्ट कर देने से चुनाव नतीजों में कोई बदलाव नहीं किया गया और गुरमीत कौर की जीत को मान्यता दी गई। आरोपी महिंदर सिंह की फिलहाल गिरफ्तारी नहीं हुई है, लेकिन पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। यह घटना पंचायत चुनावों के दौरान चुनावी प्रक्रियाओं और नियमों पर सवाल खड़ा करता है। साथ ही यह घटना चुनावी माहौल में बढ़ते तनाव और जीत हार की महत्वाकांक्षा का एक उदाहरण भी है। पुलिस का कहना है कि जल्द ही आरोपी को गिरफ्तार कर उससे पूछताछ की जाएगी। तोलावाल गांव की इस घटना ने पूरे इलाके में सनसनी फैला दी है और चुनावों के संचालन में पारदर्शिता पर गंभीर चर्चा को जन्म दिया है।